के अभीडियों को नबर को डिसेंडिंगउर में का से एक तो देखो अब लिखा हुआ है 3 रूट अफ टूरूरित थूरूट 3 एडडू अट शूंप उसको क्या करना है byte का में एरेंज करने डाइट मिस घड़ते करम में तो देखो आप इसको डिसेंडिंग और में एरेंज करने से पाले कुछ कंसेप्ट का नॉलेज होना बहुत ज़ली है जैसे मैं अगर देखो यहां पर एंथ रूट आफ ए लिखा हो इस चीज को हम कैसे लिख सकते हैं इस चीज को हम ऐसे लिख सकते हैं यह के पाउर वन बाई एन ठीक है तो इसको हम क्या करेंगे सब को जोता है एक्स्पोनेंट के फॉर में कंवर्ट करतेंगे ठीक है तो देखो यहां पर टू के पाउर यह क्या हो जागा वन बाई थ्री यह क्या हो जागा थ्री के पाउर यहां कुछ नहीं इसका मतलब टू है यहां देखो फाइब के पाउर कितना हो जागा वन बाई शिक्स क्योंक तो सबसे पाले सबके पावर को शेम कर देंगे तो हम इसके बेस से कंपेर कर लेंगे कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है ठीक है तो चलो इसके पावर को कैसे सेम करेंगे तो देखो यहां पर देखोगे 1 by 3 1 by 2 1 by 6 क्या है रिशनल नंबर है तो हम सब क्या कर रहे हैं कि सबके डिनमेंटर को सेम कर लें, डिनमेंटर को सेम करने के क्या करते हैं, हम LCM लेते हैं, 3, 2, 6, का LCM क्या होगा, आपका 6 हो जाएगा, ठीक है, तो यहां देखो, 2 का पावर, 1 by 3 हो गया, तो देखो, अगर हम मुझे करना, इस 3 को 6 करनी है, तो 3 में क्या से multiply करेंगे, 2C, तो अगर हम केवल डिनमेंटर में करेंगे, और निमेंटर में करेंगे, तो क्या ज़िए, अन्भाइलेंस हो जाएगा, इसलिए हम क्या करेंगे, 2C, इसकी डिमेंटर में, एंड डिनमेंटर में, दोन से multiply कर देंगे, ठीक है, यहां देखो, 3 हो गया, यह 2 है, 2 को 6 करनी के लिए 3y कितना हो गए 6 और यह अपका हो गए 5 का पाउर 1 by 6 हो गया ठीक है यहाँ तो कोई दिकत नहीं है तो देखो एक और इस इस कंसेप्ट समझो अगर a के पाउर m by n लिखाओ a के पाउर a का पाउर हो m by n इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं a के पाउर m का whole power 1 by n ठीक है या इस चीज को ऐसे भी लिख सकते a के पाउर 1 by n का whole power m यहाँ ते कोई दिकत नहीं है देखो a के पाउर अगर m by n हो तो हम m को अंदर कर लेंगे m by n को बाहर कर लेंगे या अगर 1 by n को अंदर कर लो m को बाहर सकते हो s इस फॉर्म में आप सकते हो वह तरो 2 आए सिक्स है तो को यह हो है यह 2 डोडोड है यह 2 को आम क्या कर दे 10 9 और 6 को 1 by 6 को बाहर करें क्योंकि देखू यह 2 by 6 है तो 2 into 1 by 6 तो आपको 2 by 6 हो जाएगा 3 तो 3 के पाउड 3 into 1 by 6 1 by 6 होगा नो यहां पर यहां कि 3 अंजर तो यहां आप उपर 1 न बचेगा जी यह 5 के पाउड 1 by 6 तो 2 के पाउड कितना होता है 2 के पाउड 2 that means 2 के स्कोर 4 4 के पाउड 1 by 6 और यह आपका कितना हो गया 3 के पाउड आपकी भी है 3 के पाउड 3 है तो अब आप देखू कि जितना भी है अपका नंबर श्रब के जो है पाउड सीम है इसका भी 1 by 6 इसका भी 1 by 6 है लेकिन बेस डिफ्रेंट है तो हम बेस से कंपेर कर लेंगे तो इसको बोला है descending order में तो descending order में सबसे बढ़ा सबसे बढ़ा कौं दिख रहा है 4, 4, 27 और 5 में सबसे बढ़ा क्या दिख रहा है 272, 27 पौन 1 बैज 6, ठीक है? देन उससे छोटा कौन है? 5, 1, 6, 5, 1, 6 ठीक है? देन उससे छोटा 4 अफौन 1 बैज 6 ओके? तो देखो, अब हमें इस फॉर्म ने करें, इसका जो ओरिजनल फॉर्म है, उस फॉर्म में करना है, 27 upon 1 by 6, कहाँ पर? यहाँ पर है, इसका मतलग यह रूट 3 है, तो यहाँ पर हमारा रूट 3 इसको बढ़ते करें, साइन दे दो, इस तरह उसका रूट 3 हो गया, 5 upon 1 by 6, 5 upon 1 by 6 6 कहा है, यहाँ पर है, इस पर कॉंस इसका ओरिजनल फॉर्म है, 6 upon 1 by 6, 6th root of 5, 6 root of 5, ठीक है, then 4 upon 1 by 6, तो 4 upon 1 by 6, यहाँ पर क्या है, 3rd root of 2, ठीक है, 3rd root of 2, ठीक है, तो आपने कहा करें, डिसेंडिंग ओर्डर में इससे एरेंज कर दिया, ओके, तो प्लीज दोस्तों, लगी, और आपके लिए अगर helpful है, तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब, प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक और सब्सक्राइब है, मोडिबेट करता है, थाइंक्यू फ्रेंड्स,